नमस्कार दोस्तों, Pratiyogita Aadhar Gyan में पुनः आपका स्वागत है। आज हम लोग विभिन्न यौगिकों की अधिकता या उसके कमी से होने वाली व्याधियाँ या रोगों के बारे में पढ़ेंगे। इससे अक्सर ही सवाल विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षाओं में आते रहते हैं। तो आइए हम शुरू करते हैं। एक तरफ है एक तरफ है व्याधि या रोग, एक तरफ यौगिक या तत्व जिनके अधिकता या कमी से वो रोग होता है। पहला है मनीमाटा रोग, ये पारा की अधिकता से। ब्लू बेबी सिंड्रोम, ये नाइट्रेट। इटाई इटाई रोग, केडी कैडमियम। विल्सन रोग तांबा। सिरोसिस तांबा। Parkinson arsenic. Black foot arsenic. Fluorosis fluoride. आइए इनके बारे में कुछ और विस्तार से जानते हैं कि ये क्या है, इनके क्या लक्षण हैं। पहला मिनीमाटा, ये पारा की अधिकता के कारण होती है। प्रारंभ में यह जापान की मिनीमाटा की खाड़ी में पारा संक्रमित मछली खाने से हुई, इसलिए इस रोग को मिनीमाटा कहा जाने लगा। इस रोग में शरीर के अंग हो जैसे होठ, जीभ काम करना बंद कर देते हैं। साथ ही बहरापन, आँखों का धुंधलापन तथा मानसिक असंतुलन भी पैदा हो जाता है। तो ये उनके लक्षण हैं मिनीमाटा रोग पारा की अधिकता के कारण। दूसरे हैं ब्लू बेबी सिंड्रोम। नाइट्रेट की अधिकता होने पर यह हीमोग्लोबिन से प्रतिक्रिया करके अक्रिय मीथोग्लोबिन, मीथेमोग्लोबिन बनाता है, जो शरीर से ऑक्सीजन के प्रवाह को अवरुद्ध करता है। फलतः शरीर नीला पड़ जाता है तथा शरीर में ऐंठन होने लगती है। ब्लू बेबी सिंड्रोम नाइट्रेट की अधिकता से होता है। अगला है इटाई इटाई रोग। जब कैडमियम शरीर के सुरक्षा स्तर से अधिक मात्रा में पहुंचता है तब यह रोग होता है। इससे अस्थियां एवं जोड़ों में दर्द, यकृत व फेफड़े का कैंसर भी हो जाता है। इटाई इटाई रोग केड-, कैडमियम की अधिकता से।
अन्य है ब्लैक फुट। आर्सेनिक के लगातार संपर्क में यह बीमारी होती है। इसमें त्वचा तथा फेफड़े का कैंसर भी हो सकता है। यह पशुओं में अधिक पाया जाता है ब्लैक फुट आर्सेनिक के संपर्क में आने से। विल्सन रोग, इसमें यकृत में तांबा जमा होने लगता है तथा यकृत सीधे रक्त प्रवाह में तांबा को मुक्त कर देती है, जिससे दिमाग, गुर्दे और आंखें खराब हो जाती है। विल्सन रोग तांबा की वजह से। पार्किंसन रोग, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र का रोग जिसमें रोगी के शरीर के अंग कंपन करते रहते हैं और ये कंपन इतना अधिक बढ़ जाता है कि मनुष्य को संतुलन रखना संभव नहीं हो पाता है। फ्लोरोसिस, इसमें मुख्यतः दांतों का रंग भूरा हो जाता है तथा काले धब्बे पड़ने लगते हैं, अर्थात दांतों का रंग भूरा हो जाता है तथा दांतों पर काले धब्बे पड़ने लगते थे। ये सभी अक्सर ही एग्जामों में पूछे जाते हैं। आप किसी आ, हल प्रश्न पत्र को, किसी एग्जाम के हल प्रश्न पत्र को देखेंगे तो आपको ये अक्सर मिलेंगे। आज इतना ही, धन्यवाद।